एक समय की बात है, भीमपुर नामक एक गांव में अजय नाम का एक आदमी रहा करता था। अजय को बचपन से ही आसमान में उड़ने की इच्छा थी। एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब मैं आसमान में उड़ सकूंगा। एक दिन की बात है, अजय कहीं जा रहा था, तभी सामने से एक भिखारी आया। कुछ खाने को दे दो बाबा, मैंने दो दिनों से कुछ नहीं खाया, कुछ दे दो। अजय उस भिखारी को कुछ पैसे दे देता है। ये लो बाबा, कुछ खरीद कर खा लेना। धन्यवाद, तुम सच में बहुत दयालु हो। तभी वह भिखारी एक ऋषि मुनि में बदल जाता है। मैं बहुत प्रसन्न हुआ। दरअसल मैं एक मुनि हूँ, मैं लोगों की परीक्षा लेता हूँ। तुम मेरी परीक्षा में सफल हुए। मांगो, क्या मांगते हो? क्या सच में? अगर आप मुझे कुछ देना ही चाहते हैं तो आप मुझे एक उड़ने वाली चटाई दीजिए, मेरी बचपन से ही उड़ने की इच्छा है। तो ठीक है। फिर ऋषि मुनि अजय को एक उड़ने वाली चटाई देते हैं। ये लो बेटा, ये है उड़ने वाली चटाई, लेकिन याद रखना इसका हमेशा सही इस्तेमाल करना। ठीक है बाबा जी, मैं ध्यान रखूंगा। तुम्हें इस चटाई को उड़ाने के लिए एक मंत्र बोलना होगा। वो मंत्र है, चल मेरी चटाई छुक छुक छुक। ठीक है बाबा जी, मैं याद रखूंगा। लेकिन अगर मुझे इसे रोकना हो तो? इस चटाई को नीचे उतारने के लिए तुम्हें बोलना होगा, उतर जा उतर जा मेरी चटाई, जल्दी से तू नीचे उतर जा। ठीक है बाबा जी, मैं समझ गया। फिर बाबा जी वहां से गायब हो जाते हैं। बाबा जी के जाने के बाद अजय उस चटाई पर चढ़ता है और कहता है, चल मेरी चटाई छुक छुक छुक। फिर वो चटाई उड़ जाती है। ये मुझे बहुत मजा आ रहा है, मेरा सपना पूरा हो गया। अजय को चटाई उड़ाते हुए एक चोर ने देख लिया। वाह, मजा आ गया, ये तो बड़ी कमाल की चीज़ है, इसका इस्तेमाल करके मैं तो कहीं से भी चोरी करके भाग सकता हूँ। फिर अजय जब अपने घर में रात को सो रहा था, तब उस चोर ने अजय की चटाई को चुरा लिया। वह चोर उस चटाई पर चढ़ गया। चल मेरी चटाई छुक छुक छुक। फिर वह चटाई आसमान में उड़ने लगी। वाह, मजा आ गया, क्या मजा आता है आसमान में उड़ने में। वह चटाई उड़ती रही उड़ती रही। चोर को भी बहुत मजा आ रहा था। तभी उसे सूझा कि मैं नीचे उतरूं, अब मुझे नीचे उतर जाना चाहिए। चटाई नीचे उतर। लेकिन वह चटाई नीचे नहीं उतरती है और उड़ती रहती है। अरे ये क्या, ये चटाई तो नीचे उतर ही नहीं रही है। कहीं इसके उतरने के लिए भी कोई मंत्र तो नहीं? वो तो मैंने सुना ही नहीं। अब मैं क्या करूं, अब तो मैं हमेशा उड़ता ही रहूंगा। फिर वह चोर आसमान में उस चटाई के साथ उड़ता ही रहता है और देखते देखते एक महीना बीत जाता है और उसकी मौत उस चटाई पर ही हो जाती है। फिर वह चटाई गायब होकर वापस अजय के पास पहुंच जाती है। इस तरह उस चोर को उसके किए की सजा मिल जाती है। तो दोस्तों, हमेशा याद रखना कि कभी भी लालच मत करना।